मेरे सबी दोस्तों को रादे रादे और आज का मेरी वीडियो का टॉपिक है कि हम कीरतन की तैयारी और कीरतन की शुरुवात कैसे करें मेरे किसी व्यूवर्स में कमेंट लेके मुझे ये सवाल पूछा था तो मैंने उसे का कोई बात नी मैं एक व्यक्ति को ये बात न बता कि में वीडियो ही बना देती हूं तो आज मैं इस के लिए मैंने वीडियो बनाई है और तो आज मैं इस वीडियो में आपको पताने वाली हूं कि किरतन की तैयारी कैसे करें और किरतन की सुरुवात कैसे करें तो किरतन की तैयारी के लिए तो जैसे कि हमने कल किरतन रखा है आ माता का किर्तन है तो सिंघार का सामान लाना है मिठाई फल बगड़ा लेके आने है और माता की पुजा की सामग़ी लेके आने है तो यह सॉमन हमेhem meati एक दिन पहले इलिस्ट बना KA और सभflix लेकर खर लेना पड़ता है और एक दिना लाने से हमारे दूसरे दिन तो यह सब चीज की विवस्ता में पहले से करने पड़ती है माता की सिंगार के 5 सामान या 11 सामान जो भी आपको रखने होते हैं लेकिन मैं आप सभी से एक बात क्याना चाहूंगी कि माता की सिंगार में अक्सर हम लोग क्या करते हैं कि जो करने वाले आएंगे वह इतो ल家ँ की समय उचें करते हैं वह जो हम सिंगे आप अच्छा सामन को सावन के लिए भी निकाल है क्योंकि हम ये थो कica करने आए हैं उनके लिए नहीं कर रहे हैं यह माता रानी के नाम से कर रहे हैं, तो हम उनके नाम से निकालते हैं, तो माता रानी के सुच्छूनुक से उसे घरण करी लेती हैं, तो इसी लिए इस दिहान रखे हैं, और माता जी के इस कीरतन में पूजा सामगिरी में है, जो पूजा की सामगिरी होती है, मैं आपको बता तो माता जी के पुजा की सामिगिरी है, माता राणी की चुन्नी, प्रसाद, लोंग, सिपाडी, पान, मिस्री, इलाइची, फूल, नारियल, मालाय, और गंगाजल, कलावा, घी, चावल, रोली, दीपक, रूई, गूबत्ती, आदी, ये सब सामान हमें जरुवत पड़ती है, तो ये सामान पहले सा लाकर रख लेते हैं, तकि ज जब हम किर्टन कर ले बैठा है, तो सामान की ऐमें तो इसके आलाबह裡面 पुछ दिखू थार कर कर रहने। आद्धा वह हैं, तो ये सामान पोल्गई हुआ हैं, तो ये सामान पहला हमें एमें लाने होते हैं, वो भी जोती बंदना माता की जोती बंदना गाती हो जोती गीद गाती हो फिर गुरु जी गाती हो अगर आप गुरु प्रैमी नहीं हो तो जोती बंदना के बार में आप गड़ेशी का बजन गा सकते हो तो इसके बाद में पांच बजन बो जरूर गाना जो जिससे रिलेटे का आप थे कि और हमातार ने, ये विभलता रिजास्ता है, जैसे कि है माता का रखवाया है, तो सबसे पहले विभन दीर के फारानी के गाएंगे अगर कणने ये जाड़े चलिए, जब कब माता या कक प्यूंझे, जे हम सब्क राइंदेभन 순ड दीर के सब्सक्तों के गाएंगे. विवस्ता से काम करने में एक आरंध अलग ही आता है इसलिए मैंने बोला और अन्त में जब पितन की समापती होती है तो हम उसके बार में लंगुरिया भजन गाते हैं और हनमान जी का बजन गाते हैं फिर आरती करते हैं आरती के बार में माताराणी का आय जो भी देनी देता ह हम माता जी को प्रणएं कर देती हैं, और प्रणाम करने AI-चाने भूरावे इते हैं, जो citro. घ्यें सबन स्वाध के उसमें अगोब घान्स कराती हैं, सब्डाव अच्छेस बहुती होती किरतन की शुरुवात कैसे करें और किरतन के वुवस्ता कैसे करें मैंने आपको बताया तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी यह मुझे ज़रूर बताना और इसके अलावा मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूं में मेरे एक चैनल है लुख राण तो का नाम है लोग गीतों की दhouse इसमें टेकर पाण मेरे उसका थाम मेरी उसीन शाम पर पूखनुट तो की जुटिफली उसलों पर में महते की मुख कि दिस नाचने वाले त rifi सब्सक्राइब जच्छा गच्छा सोहर के बहुत सारे गीत होते हैं वो सारे गीत में डालने वाली हूं तो आप मेरे उस चैनल पर भी जाहिए जिसका नाम है लोग गीतों की धूम जिसके लिए मैंने दो बार कोश्ट टाली है और विश्मूल लिंक वह डाली है कि आप मेरे इस चैनल पर इस लिंक को टाच करके अईтории और तो आप दोसे रेकोरेस्ट है कि प्लीज इस तरह से आपने इस चैनल को इतना प्रह्म दिया उस चैनल पर भी जाईए और आपके परबार में किसी के शादी वगरा विश्टारे में वगरा कहीं साधी वगरा हो तो मेरी इस वीडियो को उस चैनल की वीडियो को जरूर शे अबर देने की मेरी साहता करना तो बस इतना ही कहूंगी और मुझे इंतिजार रहेगा कि आप मेरे नई चैनल पर बहुत जल्दी आने वाले हो और मैं सभी का इंतिजार कर रही हूं और एक बात और कहूंगी जब भी आप मेरे उस चैनल पर आओ तो हर वीडियो में ना दे लेकिन लाइक और सेर हर वीडियो को करना यह मेरी आप से भी सेस्ट है तो इसके साथ मैं अपनी इस वीडियो को समाफ करती हूं रादे रादे